हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 25 अप्रैल 2020 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। नाबार्ड सीरीज पे फोकस करने की वजह से हमारी ये current affairs की वीडियो डिले हो रही है, लेकिन आप निश्चिंत रहिए, इनको मैं पेंडिंग नहीं रखूंगा। तो आज ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी एट्थ यानी 25 और 28 अप्रैल की current affairs की वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। इस, इसी तरह से मैं 26 और 27 की भी कवर कर लूँगा। वीडियो अपलोड करने से पहले मैं आपको बता दूँ, आप वीडियो का एक्सप्लेनेशन ध्यान से सुनें, क्योंकि वीडियो के लास्ट में मैं दो क्वेश्चन वीडियो के एक्सप्लेनेशन से पूछूंगा। पहला क्वेश्चन आज का देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, नेशनल पंचायती राज डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? तो आपका प्रत्येक वर्ष 24 अप्रैल को नेशनल पंचायती राज डे ऑब्जर्व किया जाता है। क्यों 24 अप्रैल को ऑब्जर्व किया जाता है? जो आपका सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था जो 1992 में हुआ था, उसके द्वारा पंचायतों का गठन किया गया था। और ये जो आपका सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट था ये 24 अप्रैल 1993 को इन्फोर्स हुआ था, लागू हुआ था, इसीलिए 24 अप्रैल को आपका नेशनल पंचायती राज डे ऑब्जर्व किया जाता है। आप इतना याद रखिएगा। वर्तमान में इंडिया में थ्री टीयर पंचायती राज सिस्टम लागू है। इसको रिकमेंड किसने किया था? तो बलवंत राय मेहता कमेटी ने इसको रिकमेंड किया था, थ्री टीयर पंचायती राज सिस्टम। हमारे यहाँ विलेज लेवल पे, ब्लॉक लेवल पे और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पंचायत हैं, आप याद रखिएगा। तो बलवंत राय मेहता कमेटी ने इसको रिकमेंड किया था। और एक, एक और कमेटी बनी थी, अशोक मेहता कमेटी, उसने टू टीयर सिस्टम को रिकमेंड किया था। तो अशोक मेहता में आप देख सकते हैं दो वर्ड हैं, इसीलिए इन्होंने टू टीयर सिस्टम को रिकमेंड किया था। और बलवंत राय मेहता में तीन वर्ड हैं, इसीलिए इन्होंने थ्री टीयर सिस्टम को रिकमेंड किया था। आप ऐसे करके याद रख सकते हैं। जो आपकी पंचायत हैं वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 9 में आती हैं, आप इतना याद रखिएगा। और कभी आर्टिकल पूछ लें तो आर्टिकल 243 से लेके 243 ओ तक आती हैं आपकी पंचायत, आप इतना याद रखिएगा। बात करते हैं पंचायत की, तो इंडिया में पहला स्टेट कौन था जहाँ पे थ्री टीयर पंचायती राज सिस्टम लागू हुआ था? तो हमारे जवाहरलाल नेहरू जी ने 1959 में, यानी इस अमेंडमेंट से कह-, कहीं पहले राजस्थान के नागौर में पंचायती राज सिस्टम लागू किया था, उसका इनॉग्रेशन किया था। तो राजस्थान के नागौर से पंचायती राज सिस्टम की स्टार्टिंग हुई थी इंडिया में, जवाहरलाल नेहरू ने 1959 में की थी। पंचायती राज मिनिस्ट्री का गठन कब हुआ था? तो 2004 में पंचायती राज मिनिस्ट्री बनी थी। इसके फर्स्ट मिनिस्टर, मिनिस्टर थे मणिशंकर अय्यर जी। तो आप इतना याद रखिएगा, हमने सारा कवर कर लिया। 24 April national Panchayati Raj day. Next question है, ई ग्राम स्वराज पोर्टल और स्वामित्व स्कीम पंचायत के लिए किसने लॉन्च की है? तो पंचायती राज डे वाले दिन आपके प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने ई ग्राम स्वराज पोर्टल और स्वामित्व स्कीम पंचायत के लिए लॉन्च की है। पहली बात कर लेते हैं ई ग्राम स्वराज पोर्टल की। देखिए, ये एक सिंगल इंटरफेस प्लेटफॉर्म है जहां पे पंचायतों को जो भी फंडिंग दी जा रही है उस फंड का वो क्या यूज़ कर रही हैं, अपने डेवलपमेंट प्लान की कैसे प्रिपरेशन कर रही हैं और इम्प्लीमेंटेशन कैसे कर रही हैं, ये सारा कुछ आप ई ग्राम स्वराज पोर्टल पे चेक कर सकते हैं। दूसरा आपका स्वामित्व स्कीम है। इसमें क्या होगा, जितने भी रूरल इंडिया में सभी पंचायत हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ का इंटीग्रेशन वैलिडेशन होगा, यानी जियो टैगिंग की जाएगी जितनी भी पंचायत का लैंड होल्डिंग है या फिर उनके स्वामित्व में जितनी भी प्रॉपर्टी आती है उनकी जियो टैगिंग की जाएगी स्वामित्व स्कीम में। तो मैंने ई ग्राम स्वराज पोर्टल और स्वामित्व स्कीम दोनों बता दिया। ये पंचायती राज मिनिस्ट्री के तहत आने वाले पोर्टल और स्कीम है, आप इतना याद रखिएगा। पंचायती राज मिनिस्ट्री इनको इंप्लीमेंट करेगी, ई ग्राम स्वराज पोर्टल को और स्वामित्व स्कीम को। इस समय पंचायत राज मिनिस्टर कौन है? तो नरेंद्र सिंह तोमर हैं, जो आपके एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं, वही आपके पंचायती राज मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, my book my friend campaign किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो एचआरडी मिनिस्टर रमेश पोखरियाल, जिनको निशंक भी कहते हैं, उन्होंने आपका my book my friend campaign launch किया था न्यू दिल्ली में। ये जो है ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को लॉन्च किया गया था कैंपेन, सात दिनों तक चलेगा यानी थर्टी अप्रैल तक। ये ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को क्यों लॉन्च किया गया था? क्योंकि ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को आपका world book and copyright day होता है, जिसकी शुरुआत यूनेस्को ने 1995 से की थी। तो आप याद रखिएगा, world book and copyright day twenty third April को ऑब्जर्व किया जाता है, जिसकी शुरुआत यूनेस्को ने 1995 से की थी। उसी दिन हमारे एमएचआरडी मिनिस्टर रमेश पोखरियाल जी ने my book my friend campaign launch किया है। सात दिनों का कैंपेन है। बात करते हैं यूनेस्को की, यानी United National United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. Head कौन है इसकी? आद्रे अजोले जी इसकी हेड हैं। 1945 में यूनेस्को की स्थापना हुई थी और हेडक्वार्टर कहाँ है? पेरिस में। तो रिसेंटली आपके my book my friend campaign MHRD minister Ramesh Pokhriyal Nishank ji द्वारा लॉन्च किया गया है, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेलुदा एक low cost COVID nineteen test kit है, आपको बताना है किस इंस्टीट्यूशन ने डेवलप की। तो C S I R council for scientific and industrial research ने फेलुदा नामक low cost test kit develop की है कोविड नाइन्टीन के लिए। देखिए जो आपके सी एस आई आर की एक शाखा है आई जी आई बी, नई दिल्ली में स्थित है, यानी institute of genomics and integrative biology, ये नई दिल्ली में स्थित है और सी एस आई आर की शाखा है। इन्होंने फेलुदा नामक एक low cost COVID nineteen test kit develop की है जो क्रिस्पर कैस नाइन टेक्नोलॉजी पे आधारित है। आपको पता है क्रिस्पर कैस नाइन टेक्नोलॉजी को डीएनए एडिटिंग टूल के तौर पे यूज़ करते हैं। इन्होंने क्रिस्पर टेक्नोलॉजी का यूज़ क्यों किया फेलुदा में? क्योंकि ये जो है वायरस यानी कोविड नाइन्टीन जो वायरस है उसका जीनोम डेवलप कर सकता है। तो अगर आप टेस्ट पॉजिटिव या नेगेटिव पाते हैं तो उसमें क्रिस्पर टेक्नोलॉजी का यूज़ है जो जीनोम ब्रेक कर सकता है आपके कोविड नाइन्टीन वायरस के। मैं बता दूं, जैसे आपकी प्रेगनेंसी टेस्ट किट होती है सेम वैसे ही है फेलुदा टेस्ट किट, जिसे C S I R I G I B ने डेवलप किया है। आप इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं, एप्थामित्रा, ये देखिए एप्थामित्रा एक ऐप और हेल्पलाइन है। इसको बताना है आपको किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है ताकि लोगों को टेली मेडिसिन फैसिलिटी प्रोवाइड की जा सके। तो इसको लॉन्च किया है कर्नाटक गवर्नमेंट ने।
सुबह आठ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक ये लोगों के लिए अवेलेबल रहेगी। अभी तीन सिटी में स्टार्ट की गई है, बेंगलुरु, मैसूर और मैंगलुरु। यहाँ पे ये हेल्पलाइन प्रोवाइड की जाएगी। इसमें क्या होगा, देखिए आपको टेली मेडिसिन फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी और कोविड नाइन्टीन रिलेटेड जितनी भी क्वेरीज होंगे उनका सोल्यूशन आपको यहाँ प्रोवाइड किया जाएगा। तो कर्नाटक गवर्नमेंट ने अप्थमित्रा ऐप और हेल्पलाइन लॉन्च की है कोविड नाइन्टीन रिलेटेड क्वेरीज के लिए और टेली मेडिसिन सर्विसेज के लिए। मैं बता दूं कर्नाटक के इस समय सीएम जो हैं बी एस येदियुरप्पा जी हैं। यहाँ की सीट्स आप जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसकी टोटल सीट्स याद रखिएगा टू ट्वेंटी फोर हैं। क्यों याद रखिएगा? क्योंकि यहाँ पे बहुत बवाल हुआ था, उसके बाद बीजेपी की गवर्नमेंट आई है। तो बी एस येदियुरप्पा जी आपके सीएम हो गए। गवर्नर कौन है? बजू भाई वाला जी यहाँ के गवर्नर हैं, आप इतना याद रखिएगा। मैं बता दूं कर्नाटक का मल्लिकार्जुन टेम्पल और काशी विश्वनाथ टेम्पल बहुत फेमस है, चालुक्य राजाओं ने बनवाया था। एक काशीनाथ विश्व काशी विश्वनाथ टेम्पल यूपी में भी है, आप याद रखिएगा। तो अप्थामित्रा कर्नाटक गवर्नमेंट की हेल्पलाइन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है किसने इंडिया का पहला Covid nineteen sample mobile testing laboratory develop की है ई एस I C Hyderabad की मदद से। तो employee state insurance corporation Hyderabad की मदद से डीआरडीओ ने इंडिया की पहली sample mobile testing laboratory develop की है। मैं बता दूं आपको इसमें क्या होगा, ये देखिए मोबाइल टेस्टिंग फैसिलिटी है, यानी इसको कहीं भी ले जा सकते हैं आप और वहाँ जाके लोगों का मोबाइल टेस्टिंग कर सकते हैं, यानी कि रिमोट एरिया में भी आप इसको ले जा सकते हैं। ये एक व्हीकल पे लोकेटेड है, आप रिमोट एरियाज में ला जा, ले जा सकते हैं और एक दिन में हज़ार लोगों का टेस्ट इससे कर सकते हैं। इसको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने इनॉग्रेट किया है। इसका नाम क्या है? तो जो आपकी मोबाइल टेस्टिंग लेबोरेटरी है इसका नाम है mobile B S L three V R D lab. ये है आपका मोबाइल टेस्टिंग लैब का नाम। तो मोबाइल टेस्टिंग जो भी होता है, जैसे मोबाइल लॉन्चर आपका अग्नि फाइव मिसाइल के लिए है, तो उसका फ़ायदा ये है कि अग्नि फाइव मिसाइल को आप उस पर लॉन्च लगा लीजिए और उसको कहीं भी ले जाके आप अग्नि फाइव मिसाइल को लॉन्च कर सकते हैं। उसी तरह से जैसे आपके मोबाइल टेस्टिंग फैसिलिटी है या लेबोरेटरी है, इसको कहीं भी आप ले जा सकते हैं फिजिकली और वहीं पर जाके लोगों को टेस्ट कर सकते हैं। इस लैब की कैपेसिटी एक हज़ार लोगों की है एक दिन में। तो आप याद रखिएगा डीआरडीओ ने डेवलप किया है ई एस I C Hyderabad की वजह से। जो ई एस I C है एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, देखिए इसके इंडिया में पाँच से छः मेडिकल कॉलेज हैं। तो जो E S I C Hyderabad medical college है उसकी मदद से डीआरडीओ ने इसको डेवलप किया है। मोबाइल टेस्टिंग लेबोरेटरी है इंडिया की पहली। डीआरडीओ की बात करें तो नाइनटीन फिफ्टी एट में डीआरडीओ की स्थापना हुई थी, डिफेंस मिनिस्ट्री के तहत ही आता है। इसका मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम, यानी स्ट्रेंथ ओरिजिनेट्स फ्रॉम फोर्स। इसके डायरेक्टर कौन है? जी सतीश रेड्डी जी इसके डायरेक्टर हैं और हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। जो आपका E S I C, E S I C है एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, देखिए नाइनटीन फिफ्टी टू में उसकी स्थापना हुई थी ई एस I C act nineteen forty eight के द्वारा और लेबर मिनिस्ट्री के तहत आता है वो, आप इतना याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं। रिसेंटली जानी मानी थिएटर आर्टिस्ट उषा गांगुली जी का निधन हो गया। आपको बताना है किस स्टेट से बिलोंग करती थी। तो देखिए गांगुली लगा है इनके सरनेम में, इसका मतलब ये नहीं कि ये पश्चिम बंगाल से बिलोंग करती थी, ये यूपी के कानपुर में जन्म हुआ था इनका। तो आप इन्हें याद रखिएगा, उषा गांगुली जानी मानी थिएटर आर्टिस्ट हैं, इनका कानपुर में जन्म हुआ था, रिसेंटली इनका निधन हो गया। मैं बता दूं इनका एक थिएटर ग्रुप था रंगकर्मी, उसका इन्होंने निर्माण किया था। रंगकर्मी थिएटर ग्रुप का निर्माण उषा गांगुली जी ने किया था और इनको 1998 में संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड मिला था। तो ये आपसे पूछ सकते हैं कि उषा गांगुली को संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड कब मिला था, तो वो 1998 में मिलेगा। मैं बता दूं आपको, कई बार लोग पूछते हैं कि क्या हम सबका ये याद रखें कि इसको कौन सा अवार्ड कब मिला था। नहीं, सबका मत याद रखिए, जो लोग चर्चा में हैं सिर्फ आप उनका याद रखिए, सबका तो कोई याद नहीं सकता। और देखिए हर वर्ष ऐसे लोग बहुत कम मरते हैं जिनको संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड मिला हो, पद्म विभूषण मिला हो, तो सिर्फ उनके विषय में याद रखिए। तो 1998 में उषा गांगुली को संगीत नाटक नाटक अकेडमी अवार्ड मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंटरनेशनल वर्ल्ड गेम एसोसिएशन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? तो यूएसए के कोलोरिडा, यूएसए के कोलोरिडा में आपके इंटरनेशनल वर्ल्ड गेम एसोसिएशन का हेडक्वार्टर स्थित है, आप याद रखेंगे। जो इंटरनेशनल वर्ल्ड गेम एसोसिएशन है इसको आईओसी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी द्वारा मान्यता प्राप्त है। 1980 में इसकी स्थापना हुई थी। अब मैं इसको डिस्कस क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि recently international world game association ने दी वर्ल्ड गेम्स का लोगो चेंज कर दिया है। अब इसका लोगो हो गया है टी डब्ल्यू जी 2022 बर्मिंघम। देखिए दी वर्ल्ड गेम्स आपके बर्मिंघम में होने हैं 2022 में, और ये बर्मिंघम आपका इंग्लैंड वाला बर्मिंघम नहीं है, ये अल्बाना वाला बर्मिंघम है जो यूएसए में स्थित है। तो दी वर्ल्ड गेम्स आपके 22 यानी 2022 में होंगे, कहाँ पे? बर्मिंघम अल्बाना यूएसए में, आप इतना याद रखिएगा। तो उसके लिए इन्होंने अपना लोगो चेंज कर दिया है। किसने लोगो चेंज किया है? इंटरनेशनल वर्ल्ड गेम एसोसिएशन ने, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? कोलोराडो यूएसए में हेडक्वार्टर है। उन्होंने इसका लोगो चेंज कर दिया है दी वर्ल्ड गेम का, जो बर्मिंघम 2022 में होने हैं अल्बाना यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बताना है किस स्टेट गवर्नमेंट ने थ्री प्रॉन्ग्ड स्ट्रेटजी अपनाई है कोविड नाइन्टीन को टैकल करने के लिए। तो रिसेंटली हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि वो थ्री प्रॉन्ग्ड स्ट्रेटजी अपनाएगी कोविड नाइन्टीन को टैकल करने के लिए। इसमें क्या होगा, देखिए तीन तरह के इंस्टीट्यूशन सेटअप किए जाएंगे। पहला इंस्टीट्यूशन होगा कोविड केयर सेंटर, इसमें जो असिम्टोमेटिक लोग होंगे जिनके सिम्टम्स नजर नहीं आ रहे उनको रखा जाएगा। सेकंड है आपका कोविड हेल्थ केयर सेंटर, यहाँ पे जो मॉडरेट लेवल के सिम्टम्स वाले लोग होंगे उनको रखा जाएगा। और तीसरा होगा आपका कोविड हॉस्पिटल, यहाँ पे जो सीवियर सिम्टम्स वाले लोग होंगे उनको रखा जाएगा। तो ये थ्री कैटेगरी में आपके डिसाइड कर दिया हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने। उसी तरह से कोरोना वायरस को ये टैकल करेंगे। बात करते हैं हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट की, तो यहाँ पे सीएम कौन है? जयराम ठाकुर जी हैं, और बंडारू दत्तात्रेय इस समय गवर्नर हैं, आप याद रखिएगा। देखिए हिमाचल प्रदेश का एक नेशनल पार्क बहुत फेमस है, पिन वैली नेशनल पार्क, बहुत पूछा जाता है, इसलिए आप उसको याद रखेंगे। और स्नो लेपर्ड जो है हिमाचल प्रदेश का स्टेट एनिमल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपको बताना है किस स्टेट गवर्नमेंट ने खोंगजोम डे तेईस अप्रैल को ऑब्जर्व किया है? तो ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को खोंगजोम डे आपका मणिपुर स्टेट गवर्नमेंट ने ऑब्जर्व किया है। क्यों ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को? क्योंकि इस दिन 1891 में यानी ट्वेंटी थर्ड अप्रैल 1891 को मणिपुर और ब्रिटिश आर्मी के बीच में लड़ाई हो रही थी। हालांकि ब्रिटिश सेना जीत गई थी, लेकिन उस दिन से लेकर आज तक जितने भी मणिपुरी शहीद सैनिक शहीद हुए थे उनकी याद में हर वर्ष ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को आपका खोंगजोम डे मनाया जाता है। ये खोंगजोम करके एक मेमोरियल स्थापित किया गया है, वहीं पे जो सीएम होते हैं वो जाते हैं। इस समय एन बीरेन सिंह सीएम है मणिपुर के, उन्होंने गए वो गए हैं और खोंगजोम डे मनाया गया है। मैं बता दूं आपको सीएम कौन है, एन बीरेन सिंह जी हैं मणिपुर के। गवर्नर कौन है, नजमा हेपतुल्ला जी यहाँ की गवर्नर है, यहाँ पे देखिएगा। जो आपका खोंगजोम मेमोरियल है ये मणिपुर की कैपिटल इम्फाल से 35 किलोमीटर दूर है। मणिपुर एक चीज़ के लिए बहुत फेमस है, नॉर्थ ईस्ट की जो सबसे बड़ी लेक लोकटक लेक, लोकटक लेक आपकी मणिपुर में स्थित है, जो नॉर्थ ईस्ट की और मणिपुर की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है। ये क्यों फेमस है? क्योंकि इंडिया का और वर्ल्ड का एकमात्र फ्लोटिंग नेशनल पार्क यानी तैरता हुआ national park Keibul Lamjao national park Manipur में स्थित है, इसीलिए आपकी लोकटक लेक फेमस है। लोकटक लेक संगाई डियर्स के लिए फेमस है, यानी संगाई हिरन यहाँ पे पाए जाते हैं। तो रिसेंटली मणिपुर ने खोंगजोम डे ऑब्जर्व किया है, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, अल्ट्रावायलेट सी सैनिटेशन बॉक्स और हैंड हेल्ड डिवाइस लोगों को कोविड नाइन्टीन वायरस से प्रोटेक्ट करने के लिए किसने बनाया है? तो DRDO defence research and development organisation ने ultraviolet C technology based sanitation box और हैंड हेल्ड डिवाइस बनाया है, आप याद रखिएगा। मैं डीआरडीओ के विषय में आपको प्रीवियस क्वेश्चन में बता चुका हूँ, आप वहाँ से पिकअप कर लीजिएगा। डीआरडीओ की दो लैब हैं, दीपास D I P A S और दूसरी आपकी N I N M A S NIMAS. तो दीपास और निमास ने मिलकर ये अल्ट्रावायलेट सी सैनिटेशन बॉक्स और हैंड हेल्ड डिवाइस बनाया है, आप इतना याद रखिएगा। दीपास का फुल फॉर्म क्या है? Defence institute of physiology and allied sciences. और इनमास, इनमास का फुल फॉर्म क्या है? Institute of nuclear medicine and allied sciences. ये दोनों न्यू दिल्ली में स्थित हैं और डीआरडीओ की लेबोरेटरी हैं, और इन दोनों ने मिलकर ही आपका ultraviolet C based sanitation box और हैंड हेल्ड डिवाइस बनाया है जो कोविड नाइन्टीन से डिसइंफेक्शन प्रोवाइड करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, एक online dialogue lockdown learner launch किया गया है किस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन द्वारा? तो यूएनओडीसी यानी United Nation Office on Drug and Crime ने लॉकडाउन लर्नर नाम का ऑनलाइन डायलॉग बॉक्स जनरेट किया है, लॉन्च किया है। इसमें क्या होगा, जो स्टूडेंट्स टीचर होंगे वो पार्टिसिपेट करेंगे। पर्पज़ है कोविड नाइन्टीन का एसडीजी पर यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पर कैसे इफेक्ट पड़ रहा है उसके विषय में डिस्कस किया जाएगा। आपको पता है ट्वेंटी थर्टी तक हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल अचीव करने हैं। अब कोविड नाइन्टीन आ गया, एक अनएक्सपेक्टेड थ्रेट है ये, यानी हमें पता नहीं था ये आ जाएगा, तो अब ये गोल जो है पोस्टपोन हो जाएंगे। इसके विषय में आपका यूएनओडीसी ने लॉकडाउन लर्नर प्लेटफॉर्म डेवलप किया है, जहाँ पे टीचर्स और स्टूडेंट्स दोनों साथ में पार्टिसिपेट करेंगे। मैं बता दूं आपको, एक यूएनओडीसी का इनिशिएटिव है, उसका नाम है एजुकेशन फॉर जस्टिस। तो यूएनओडीसी का एक इनिशिएटिव है एजुकेशन फॉर जस्टिस, उसी के तहत आपका लॉकडाउन लर्नर्स लॉन्च किया गया है। तो आप याद रखिएगा education for justice initiative UNODC का है। फुल फॉर्म क्या है? United Nation Office on Drug and Crime. UNODC का हेडक्वार्टर ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना में है, आप याद रखिएगा। और 1997 में यूएनओडीसी की स्थापना हुई थी, आप इतना याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, आपको बताना है किसने 60 स्टार लिंक सैटेलाइट लॉन्च किए हैं ऑर्बिट में सक्सेसफुली। तो स्पेस एक्स जो प्राइवेट स्पेस एजेंसी है अमेरिका की, उन्होंने 60 स्टार लिंक सैटेलाइट लॉन्च किए हैं, आप याद रखिएगा। और किससे लॉन्च किए हैं? तो इनका फॉल्कन 9 नाम का एक हैवी रॉकेट है, उससे लॉन्च किया गया है। ये फॉल्कन 9 की एट्टी फोर्थ उड़ान थी, इसके द्वारा 60 स्टार लिंक सैटेलाइट ऑर्बिट में स्थापित किए गए। और कहाँ से लॉन्च किया है? तो नासा का जो कैनेडी स्पेस सेंटर है वहाँ से लॉन्च किया गया है। मैं बता दूँ स्पेस एक्स, इसके फाउंडर एंड सीईओ कौन है? Chief executive officer Elon Musk इसके फाउंडर एंड सीईओ हैं। स्पेस एक्स की स्थापना 2002 में हुई थी, हेडक्वार्टर है इसका कैलिफोर्निया में। देखिए टेस्ला और स्पेस एक्स दोनों के फाउंडर एंड सीईओ आपके कौन है? एलॉन मस्क। तो आप इनका नाम जरूर याद रखेंगे। रिसेंटली इन्होंने 60 स्टार लिंक सैटेलाइट लॉन्च किए हैं ऑर्बिट में सक्सेसफुली। पीवी सिंधु को I am badminton का एम्बेसडर बनाया गया है। आपको बताना है I am badminton campaign किसके द्वारा स्टार्ट की गई है? तो I am badminton campaign आपका बी डब्ल्यू एफ यानी बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की एक कैंपेन है, जिसमें ऑल ओवर वर्ल्ड से प्लेयर्स को सिलेक्ट किया गया है बैडमिंटन को प्रमोट करने के लिए, और इंडिया से पीवी सिंधु को इसके लिए ब्रांड एम्बेसडर यानी एम्बेसडर बनाया गया है। तो आप याद रखिएगा I am badminton campaign B W F यानी बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की कैंपेन है, इसमें इंडिया से पीवी सिंधु को सिलेक्ट किया गया है। मैं बता दूं बी डब्ल्यू एफ का हेडक्वार्टर कहाँ है? कुआलालंपुर में है। मैं बता दूं 1934 में ये स्थापित हुए थे बी डब्ल्यू एफ जी, क्या बोल रहा हूँ मैं, 1934 में इनकी स्थापना हुई थी। और प्रेसिडेंट कौन है? पॉल एरिक इसके प्रेसिडेंट हैं, आप इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, थर्ड एडिशन सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान का स्टार्ट हो गया किस स्टेट गवर्नमेंट द्वारा? तो रिसेंटली गुजरात गवर्नमेंट ने सुजलाम सफलाम जल संचय अभियान का थर्ड एडिशन स्टार्ट किया है। थर्ड एडिशन का मतलब क्या है? देखिए 2018 में इसकी शुरुआत हुई थी, तो उसके बाद 2019 में सेकेंड एडिशन हुआ और थर्ड एडिशन 2020 में हो रहा है। इसका पर्पज़ क्या होता है? हर बार मानसून से पहले डीसिल्टेशन होता है, जो आपकी नहरें होती, नदी होती, उनका डीसिल्टेशन होता है लेक्स का, ताकि उनकी गहराई बढ़ सके और जब मानसून आए तो उसमें वाटर को इकट्ठा किया जा सके, स्टोर किया जा सके फ्यूचर के लिए। तो इसीलिए सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान 2018 में विजय रूपानी जी ने स्टार्ट किया था, जो कि गुजरात के सीएम हैं और गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत जी हैं। मैं बता दूं आपको, गुजरात इंडिया का लार्जेस्ट कोस्ट लाइन गुजरात में है, आप याद रखिएगा, और गिर नेशनल पार्क गुजरात में है। ये दोनों चीज़ें आप याद रखिएगा। इंडिया की लार्जेस्ट कोस्ट लाइन किस स्टेट की है? तो गुजरात की है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं। आपको बताना है Covid nineteen impact of COVID nineteen on migration and remittances, ये रिपोर्ट किसने जारी की है? तो ये आपके वर्ल्ड बैंक ने जारी की है। मैं आपको हमेशा बोलता रहता हूँ, world bank world bank group का एक सदस्य है जो दो इंस्टीट्यूशन से मिलकर बना है, एक आपका I B R D international bank for reconstruction and development और दूसरा आपका I D A international development association. इन दोनों को मिला के आपका वर्ल्ड बैंक बना है। वर्ल्ड बैंक में 189 मेंबर हैं। रिसेंटली इन्होंने impact of COVID nineteen on migration and remittances report जारी की। तो इसका आउटपुट क्या है आप नोट कर लीजिएगा। मैं बता दूं, इन्होंने जो रेमिटेंसेस रिपोर्ट जारी की है उसमें कहा है इंडिया में आने वाली रेमिटेंसेस में 23% की कमी हो जाएगी, यानी लास्ट टाइम 83 बिलियन आई थी, 83 बिलियन डॉलर, इस बार 23% की डिक्रीज हो जाएगी और इंडिया में टोटल रेमिटेंसेस आएंगी 2020 में डॉलर 64 बिलियन, सिर्फ इतनी आएंगी, आप याद रखिएगा। मैं बता दूं आपको, ग्लोबल रेमिटेंसेस में इन्होंने कहा है कि 20% की कमी हो जाएगी, लगभग 100 बिलियन डॉलर की कमी हो जाएगी ग्लोबल रेमिटेंसेस में, तो सिर्फ आप इतना याद रखिएगा। इसके अलावा इन्होंने ये भी कहा है कि ग्लोबल रेमिटेंसेस में आने वाले नेक्स्ट ईयर में 5.6% की ग्रोथ हो जाएगी। साउथ एशिया के लिए आप लोग और नोट कर सकते हैं कि 22% का डिक्रीज हो जाएगा रेमिटेंसेस में। वर्ल्ड बैंक की मैं बात करूं तो जुलाई 1944 में स्थापना हुई थी, 189 मेंबर है, मैंने आपको बता दिया। हेडक्वार्टर कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी में है। प्रेसिडेंट कौन है? डेविड मालपास, हमेशा एक अमेरिकी प्रेसिडेंट होता है, डेविड मालपास एक अमेरिकन है। एमडी और सीएफओ कौन है? Chief financial officer Anshula Kant ji हैं, जो एसबीआई की एमडी रह चुकी हैं। मैं बता दूं वर्ल्ड बैंक ग्रुप में टोटल 5 बॉडीज़ हैं, इंडिया एक का मेंबर नहीं है, international centre for the settlement and international dispute, ये इंडिया सिर्फ इसका मेंबर नहीं है, बाकी सबका मेंबर है, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपको बताना है कि फिच रेटिंग ने इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट क्या प्रेडिक्ट की है। नए जो इसकी रिपोर्ट आई है उसमें इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट क्या प्रेडिक्ट की है। तो रिसेंटली इन्होंने ग्लोबल इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट जारी की है फिच रेटिंग एजेंसी ने, आप याद रखिएगा ग्लोबल इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट। इसमें इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट इन्होंने कहा है 0.8% रहेगी। तो आप याद रखिएगा फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए है ये, तो 0.8% रहेगी इंडिया की ग्रोथ रेट। मैं बता दूं आपको वर्ल्ड के लिए इन्होंने कहा है कि वर्ल्ड की ग्रोथ रेट माइनस थ्री पॉइंट नाइन परसेंट रहेगी, यानी कि वर्तमान में जो जीडीपी है वर्ल्ड की उससे थ्री पॉइंट नाइन परसेंट श्रिंक हो जाएगी, नेगेटिव चली जाएगी, आप याद रखिएगा। तो global economic outlook report Fitch ने जारी की है, इसमें इंडिया की ग्रोथ रेट इन्होंने 0.8% बताई है। हेडक्वार्टर कहाँ है फिच का? न्यूयॉर्क में है। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आपके पॉल टेलर, आप इतना याद रखिएगा। ये प्रीवियस वीडियो का क्वेश्चन था, आपको बताना है कि पहला नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट जो कोरोना फ्री हुआ मणिपुर, और ईमा का हेडक्वार्टर मैंने पूछा था जिनेवा, सभी ने सही आंसर दिया, कॉपी पेस्ट नहीं किया मेरे ख्याल से। और ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है, आई होप आप बता ले जाएंगे। वर्ल्ड बैंक कब स्थापित हुआ था और लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन किस स्टेट की है। मिलते हैं आपसे जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye and जय हिंद।